तलसी ने प्राचीन काल से ही मानव स्वास्थे के लिए बहुत महत्वपून जिम्मिदारी निभाई है। अपने सम्रिध योगिक पूल के साथ हमारे शरीर को अविश्वस्निय लाप प्रदान करने वाला यह बीज कई चयापचे रोगों के गठन को रोकता है। तलसी के सेवन के क्या फाइदे हैं? कब और कितना सेवन करना चाहिए? आए एक साथ इसकी जाच करें। लाभों पर आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को मुफ्त में सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम यहां हर दिन एक नई जानकारी वीडियो के साथ हैं। एक दिन में एक चम्म चलसी का सेवन करने के क्या फाइदे हैं? इस बीज में ओमेगा माइनस तीन जैसे स्वस्थ वसा होते हैं, जो हिरिदै स्वास्थिकी रक्षा करते हैं। यह विशेश रूप से अलफा लिनोलिनिक एसिड के लिए एक बहुत अच्छा स्रोथ है। चम्म चलसी में लगभग 13 ग्राम डाइटरी फाइबर होता है, यह अनुपात आंथ में लाबकारी प्रोबाओटिक बैक्टीरिया के विकास का समर्थन करता है, क्योंकि इसमें गूदा और पॉलिसेकराइड होते हैं। यहां तों के वनस्पतियों की रक्षा करके पाचन से राहत देता है। इसके अलावा, अलसी असंत्रिप फैटी एसिद से भरपूर होती है, जो आपके रक्ष में शरकरा की मात्रा को संतुलित करती है और शरीर द्वारा इसका उप्योग करने के तरीके को नियंत्रित करती है, जिन लोगों में शरकरा असंतुलन होता है। ग्लूकोज के कंड शरीर में प्रोटीन पदार्थों के साथ अनुप्योग बंधन बनाते हैं और उन्हें अनुप्योगी और खराब गुनवत्ता का बना देते हैं। इस प्रक्रिया का नाम ग्लाइकेशन है। ये अलसी में ओमेगा 3 और अन्यस्वस्थ फैटी, एसिड के साथ ग्लाइकेशन को बनने से रोकता है। वहीं एक चम्मच अलसी को पूरी तरह से पचने में करीब 3-4 घंटे का समय लगता है। इस समय के दौरान ये रक्त उतक को धीरे धीरे दिया जाता है। त्रिप्ती की भावना को बढ़ाता है और चीनी के अवशोशन को धीमा कर वहीं दूसरी और इस बीज में धायमिन और पोटेशियम पदार्थ होते हैं जो मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह को बढ़ाते हैं और इसमें एंटियोक्सीडेंट क्षमता भी होती है। ये योग एक जो मस्तिष्क की बीमारियों को रोकने के लिए काम करते हैं और उलेख मात्रा जोडों के दर्द को कम करने का काम करती है। खास कर गठ्या के खत्रे को कम करने के लिए इसमें मौजूद पोटेशियम और मैगनीशियम भी मानस्पेशियों में संकुचन पैदा करते हैं और इस्तिमाल होने पर मानस्पेशियों को आराम देते हैं। इसके अलावा यह शरीर में लोहे को अधेक आसानी से अवशोशित करने की अनुमती देता है, जिससे रक्त में हीमोगलोबिन की मात्रा बढ़ जाती है, यह उक्सीजन को बहुत उच्छ गुनवत्ता वाले तरीके से ले जाने में मदद करता है, यह शरीर में आयरन को अधेक आसानी से अव इसके अलावा, इसमें मौझूद fatty acid बालों के जड़ने और तूटने के खिलाफ भी बहुत प्रभावी होते हैं. तो, क्या अलसी के कोई हानिकारक प्रभाव हैं? यह पोशक्तत्व, जो हमारे पेट और पेट के स्वास्थि पर बहुत महत्वपून प्रभाव डालता है. पेट और पाचन तंत्र सहित कुछ समस्याएं पैदा कर सकता है. अगर इसका गूदा और स्पंजी आंतरिक संरचना के कारण कम समय में बहुत अधिक मात्रा में सेवन किया जाता है. तो अलसी का सेवन कितना करना चाहिए? विशेशग्यों का कहना है कि सब्ता हमें 3-4 दिन एक चम्मच का सेवन करने से हमारे शरीर को अविश्वसनिय लाब मिलते हैं. इस जानकारी के आलोक में आप अलसी को अपने पोशन कारेक्रम में शामिल कर सकते हैं और किया है. अच्छी तरह से सूचित रहें.